L W F classes easy way of learning. दोस्तों नमस्कार, मैं संजय कुमार गुप्त आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। भारतीय वित्त आयोग, इस वीडियो में हम भारतीय वित्त आयोग के बारे में जानेंगे। उसका गठन कैसे होता है, सदस्यों की योग्यता क्या है, कार्यविधि क्या है और इसके क्या उद्देश्य हैं। साथ ही हम अब तक गठित सभी वित्त आयोग के बारे में जानेंगे। भारतीय वित्त आयोग की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। इसकी स्थापना का उद्देश्य भारत के केंद्रीय सरकार एवं राज्य सरकारों के बीच वित्तीय संबंधों को परिभाषित करना था। वित्त आयोग भारत में राजकोषीय संघवाद का संतुलन चक्र है। अगर इसकी आप व्याख्या करना चाहें तो हम आगे बताने जा रहे हैं। केंद्र और राज्य सरकार, जैसा कि आप जानते हैं कि भारत में संघीय शासन व्यवस्था है। इसमें केंद्र और राज्य दोनों में ही कार्यों का संचालन करने के लिए सरकारें चुनी जाती हैं। केंद्र राज्य कोषीय समस्याओं के समाधान और उसकी समय-समय पर पुनरीक्षा का कार्य वित्त आयोग को सौंपा जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 भाग 12 के अंतर्गत अर्धशासकीय निकाय के रूप में वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है। तो आपको बता देना चाहेंगे कि वित्त आयोग का प्रावधान भारतीय संविधान के भाग 12 में और अनुच्छेद 280 में किया गया है। यह एक अर्ध न्यायिक आयोग है, अर्थात इसे एक सिविल कोर्ट की शक्तियां प्राप्त हैं जो कि सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के अनुसार प्राप्त हैं। इसका गठन राष्ट्रपति द्वारा हर पांचवें वर्ष या आवश्यकता अनुसार उससे पहले भी किया जा सकता है। गठन वित्त आयोग में एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। जैसा कि हमने बताया आपको कि चार सदस्यों में दो अंशकालिक सदस्य भी होते हैं। इनका कार्यकाल राष्ट्रपति के आदेश के तहत तय होता है। उनकी पुनः नियुक्ति भी की जा सकती है। संविधान ने संसद को इन सदस्यों की योग्यता और चयन विधि का निर्धारण करने का अधिकार प्रदान किया है। इसी के तहत संसद ने आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की विशेष योग्यताओं का निर्धारण किया है। अध्यक्ष को सार्वजनिक मामलों का अनुभव होना चाहिए और अन्य चार सदस्यों को निम्नानुसार चुना जाना चाहिए। किसी उच्च न्यायालय का न्यायाधीश या इस पद के लिए योग्य व्यक्ति, किसी उच्च न्यायालय का न्यायाधीश या इस पद के लिए योग्य व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जिसे भारत की लेखा एवं वित्त मामलों का विशेष ज्ञान हो।
ऐसा व्यक्ति जिसे प्रशासन और वित्तीय मामलों का व्यापक अनुभव हो या ऐसा व्यक्ति जो अर्थशास्त्र का विशेष ज्ञाता हो। सदस्यों की योग्यता, तो इस पद पर एक न्यायाधीश और अर्थशास्त्र का विशेषज्ञ, प्रशासनिक अनुभव वाला एक व्यक्ति और वित्त मामलों का विशेष ज्ञान रखने वाला व्यक्ति चुना जा सकता है। यह कार्य राष्ट्रपति करते हैं। वित्त आयोग के कार्य या उद्देश्य। वित्त आयोग भारत के राष्ट्रपति को निम्नांकित मामलों में सिफारिश करता है। वित्त आयोग के कार्य या उद्देश्य इस प्रकार हैं कि संघ और राज्यों के बीच करों की शुद्ध आगमों का वितरण और राज्यों के बीच ऐसे आगमों का आवंटन। इसका तात्पर्य यह हुआ कि केंद्र और राज्य के बीच शुद्ध कर आय का वितरण करना या उसके संदर्भ में संस्तुति करना। दूसरा, भारत की संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान को शासित करने वाले सिद्धांतों को तय करना, अर्थात केंद्र द्वारा राज्यों को सहायता हेतु अनुदान का निर्धारण करना और वो किस प्रकार होंगे यह भी सुझाना। तीसरा, राज्य वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य में नगर पालिकाओं और पंचायतों के संसाधनों की अनुपूर्ति के लिए राज्य की संचित निधि के संवर्धन के लिए आवश्यक उपाय सुझाना। राष्ट्रपति द्वारा आयोग को सुदृढ़ वित्त के हित में निर्दिष्ट कोई अन्य विषय। इसका तात्पर्य यह हुआ कि राष्ट्रपति द्वारा इसे भेजे गए अन्य वित्तीय मामलों पर भी यह राष्ट्रपति को सलाह देता है। आयोग की रिपोर्ट। आयोग अपनी रिपोर्ट या सिफारिशें राष्ट्रपति को देता है, जो इसे संसद के दोनों सदनों में रखवाता है या रखता है, जिसके द्वारा इस रिपोर्ट को संसद के दोनों सदनों में रखा जाता है। रिपोर्ट के साथ उसका आकलन संबंधी ज्ञापन एवं संबंध में उठाए जा सकने वाले कदमों के बारे में विवरण भी रखा जाता है। आपको बता देना चाहेंगे कि वित्त आयोग की सिफारिशें केवल सलाहकारी हैं, सरकार के लिए ये बाध्यकारी नहीं है। वित्त आयोग की सिफारिशों की प्रकृति सलाहकारी होती है और इनको मानने के लिए सरकार बाध्य नहीं होती। यह केंद्र सरकार पर निर्भर करता है कि वह राज्य सरकारों को दी जाने वाली सहायता के संबंध में आयोग की सिफारिशों को लागू करे या ना करे। एक तथ्य के रूप में यह भी बता देना चाहेंगे कि 1960 तक आयोग असम, बिहार, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल को क्षतिग्रस्त जूट और जूट उत्पादों के निर्यात शुल्क में निवल प्राप्तियों के एवज में दी जाने वाली सहायता राशि के बारे में भी सुझाव देता था। संविधान के अनुसार यह राशि 10 वर्ष की स्थायी अवधि तक दी जाती रही।
आइए अब हम जानते हैं कि भारत में कितने वित्त आयोग अब तक गठित हो चुके हैं, उनके अध्यक्ष कौन रहे तथा समयावधि क्या रही। तो पहला वित्त आयोग गठित हुआ उन्नीस सौ इक्यावन में के सी नियोगी की अध्यक्षता में और समयावधि रही उन्नीस सौ बावन से सत्तावन तक। यह महत्वपूर्ण है, याद रखें। दूसरा वित्त आयोग गठित हुआ उन्नीस सौ छप्पन में के संथानम की अध्यक्षता में, अवधि रही उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ तक। तीसरा वित्त आयोग 1960 में गठित किया गया ए के चंद्रा की अध्यक्षता में, अवधि उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ छियासठ तक रही। चौथा वित्त आयोग 1964 में पीवी राजमन्नार की अध्यक्षता में गठित हुआ, 1966 से उन्नीस सौ उनहत्तर तक अवधि रही। पांचवा वित्त आयोग 1968 में गठित हुआ महावीर त्यागी की अध्यक्षता में, उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक इसकी समयावधि रही। छठवां वित्त आयोग 1972 में के ब्रह्मानंद रेड्डी की अध्यक्षता में गठित हुआ और समयावधि रही 1974 से उन्नीस सौ उन्यासी तक। सातवां वित्त आयोग 1977 में जे एम सेलेट की अध्यक्षता में गठित हुआ, समयावधि उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ चौरासी तक। आठवां वित्त आयोग उन्नीस सौ तिरासी में गठित हुआ why we Chauhan की अध्यक्षता में उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी तक। नौवां वित्त आयोग उन्नीस सौ सतासी में गठित हुआ एन के पी साल्वे की अध्यक्षता में उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ पंचानवे तक इसकी समयावधि रही। दसवां वित्त आयोग उन्नीस सौ बानवे में गठित हुआ 1992 में के सी पंत की अध्यक्षता में उन्नीस सौ पंचानवे से 2000 तक इसकी समयावधि रही। ग्यारहवां वित्त आयोग उन्नीस सौ अंठानवे में गठित हुआ ए एम खुसरो की अध्यक्षता में 2000 से 2005 के बीच इसकी समयावधि रही। बारहवां वित्त आयोग 2003 में गठित हुआ सी रंगराजन की अध्यक्षता में 1905 से 2010 तक इसकी समयावधि रही। तेरहवां वित्त आयोग 2007 में गठित हुआ विजय केलकर की अध्यक्षता में 2010 से 2015 तक की समयावधि के लिए। चौदहवां वित्त आयोग 2012 में गठित हुआ why we Reddy की अध्यक्षता में, समयावधि 2015 से 2020 तक। पंद्रहवां वित्त आयोग 2017 में गठित हुआ एन के सिंह की अध्यक्षता में 2020 से 2025 तक इसकी समयावधि है। कुछ स्थानों पर 2021 से 2026 तक इसकी समयावधि बताई गई है। राज्य वित्त आयोग उन्नीस से भारत में सभी राज्यों में राज्य वित्त आयोग का गठन भी किया जाने लगा है। प्रत्येक राज्य के राज्यपाल द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष में राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है, जो कि अनुच्छेद 243 के अंतर्गत किया जाता है। पंचायतों और नगर पालिकाओं की वित्तीय स्थिति की समीक्षा इसके द्वारा की जाती है या अन्य विषय जो राज्यपाल द्वारा सौंपे जाते हैं। आइए अब हम इसका एक बार पुनः विश्लेषण किए लेते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत में संघीय शासन व्यवस्था है और उसमें वित्त आयोग महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह राज्यों के बीच करों के बंटवारे के संबंध में सिद्धांत बनाता है, साथ ही अन्य वित्तीय मामलों में केंद्र और राज्यों के बीच वित्त की व्यवस्था के सिद्धांतों को सुझाता है। अब तक कुल मिलाकर पंद्रह वित्त आयोग गठित किए जा चुके हैं और भारतीय वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। इसका तात्पर्य यह है कि इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 280 में किया गया है। आपको यह भी बता देना चाहेंगे कि भारत में योजना आयोग संवैधानिक संस्था नहीं है, वह केवल सलाहकारी संस्था ही है। तो वित्त आयोग की सिफारिशें भले ही सरकार को बाध्यकारी ना हो, लेकिन फिर भी वित्त आयोग की सिफारिशें काफ़ी महत्वपूर्ण होती हैं और प्राय सरकारों द्वारा इनको अमल में लाया जाता है। भारतीय संविधान पर हमने और भी वीडियो अपलोड की है, उन्हें आप जरूर देखें। अगले वीडियो में मैं संजय कुमार गुप्त फिर मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।